हमने मैपिंग एपीआई पढ़ी थी, मैंने आपको बताया था कि हम मैपिंग को अपडेट नहीं कर सकते हैं एग्जिस्टिंग फील्ड्स की, जिसकी वजह से आपको क्या करना पड़ेगा, एक नया इंडेक्स बनाना पड़ेगा एंड then पुराने डॉक्यूमेंट जो है वो नए डॉक्यूमेंट्स में इंसर्ट कराने पड़ेंगे, ठीक है ना, कॉपी कराने पड़ेंगे। तो वो अचीव कर सकते हैं हम reindex API से। फिर से बता रहा हूँ, अगर मान लीजिए आप क्या करना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट्स कॉपी करना चाहते हैं from one index to another, तो आप reindex API के थ्रू कर सकते हैं। तो बेसिकली reindex API कुछ करती नहीं है, कॉपी एंड पेस्ट करती है, जिसका सिंटेक्स आपके सामने लिखा हुआ है। पोस्ट की कॉल होती है reindex, ठीक है। देन हम चीजें देते हैं, यहाँ पे दो फील्ड्स देते हैं, सोर्स एंड डेस्टिनेशन, ठीक है, काफी ऑब्वियस है, सोर्स एंड डेस्टिनेशन, ठीक है। सोर्स में आप पुराने वाले इंडेक्स का नाम देंगे जहां से आपको कॉपी करना है, एंड डेस्टिनेशन में आप नए वाले इंडेक्स का नाम देंगे जहां पे आपको पेस्ट करना है, ठीक है। अच्छा, आप साथ के साथ क्वेरी भी दे सकते हैं यहाँ पर कि आपको कुछ स्पेसिफिक ही डॉक्यूमेंट्स उठाने हैं सोर्स से, तो आप वो चीज यहां पर मेंशन कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, सोर्स लिखा, डेस्टिनेशन लिखा, सोर्स में आपने इंडेक्स दे दिया सोर्स वाला, डेस्टिनेशन में आपने डेस्टिनेशन इंडेक्स दे दिया, आपने सोर्स के अंदर क्वेरी भी दे सकते हैं, ये भी हमने पढ़ लिया है। एक और चीज, आप स्क्रिप्ट भी लिख सकते हैं। आपको कुछ मॉडिफिकेशन कराना है, आप क्या कर रहे हैं, आप पुराने वाले डॉक्यूमेंट से उठा रहे हैं, सोर्स से उठा रहे हैं डॉक्यूमेंट्स और डेस्टिनेशन तक पहुंचा रहे हैं, बीच में अगर आपको कुछ करना है तो आप वो कर सकते हैं, ठीक है। कैसे करेंगे? स्क्रिप्ट नोड से, ठीक है। सोर्स डेस्टिनेशन के लेवल पर ही एक आप देंगे स्क्रिप्ट नोड। अच्छा ठीक है भाई, हमने अभी तक तीन चीजें देख ली हैं। हाँ भाई, सोर्स देंगे, डेस्टिनेशन देंगे, स्क्रिप्ट देंगे, बल्कि चार चीजें देख ली हैं। सोर्स देंगे, डेस्टिनेशन देंगे, सोर्स के अंदर क्वेरी भी दे सकते हैं एंड एक स्क्रिप्ट दे सकते हैं। एक और चीज, ठीक है, पांचवी चीज सोर्स। अगर आपको कुछ सिलेक्टेड फील्ड्स ही कॉपी करनी है सोर्स से, तो आप यहां पर वो मेंशन कर सकते हैं अंडरस्कोर सोर्स में, जो कि पार्ट है किसका, सोर्स का, समझ रहे हैं, इस जेसन का पार्ट है, है ना, इस जेसन का पार्ट। तो हमने पांच चीजें देख ली हैं reindex API में, ठीक है, उसका सिंटैक्स देखा है बेसिकली, उसमें पांच चीजें देखी हमने। सोर्स देते हैं, डेस्टिनेशन देते हैं, सोर्स में उसका इंडेक्स, डेस्टिनेशन में उसका इंडेक्स, डेस्टिनेशन वाले का, ठीक है। सोर्स में एक क्वेरी दे सकते हैं एंड साथ के साथ फील्ड भी बता सकते हैं कि हमें कौन कौन सी चाहिए। एक स्क्रिप्ट भी दे सकते हैं जो कि हम यूज कर सकते हैं मैनिपुलेशन के लिए, कि पुराने वाले से जब उठा रहे हैं ना, उस, उसमें कुछ उठा पटक कर दो, फिर नए वाले में पेस्ट कर दो वो डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। ये कथा जो है पुराने वीडियो की है तो इसको डिलीट करते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है भाई, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, आपने क्या किया, आप छोटे थे पांच साल के, ठीक है, आपने फटाफट से स्टूडेंट्स नामक एक इंडेक्स क्रिएट कर डाला, डॉक वन ऐसे ही डाल दिया, कोई एक्सप्लिसिट मैपिंग नहीं डाली आपने, नेम आपने लिख दिया, अपना नाम लिख दिया, क्या है ना आपका नाम, राम नाम है आपका, ठीक है, और आपकी उम्र क्या थी? पाँच साल थी भाई। आपने फटाफट जल्दी जल्दी इंसर्ट कर दिया, कोई देखना ले। आपका दोस्त भी आया, उसकी आईडी दो थी, उसका नाम था श्याम और वो छह साल का था, उसने भी फटाफट से इंसर्ट करवा लिया अपने आप। ठीक है भाई, दो स्टूडेंट्स आ चुके हैं अभी तक हमारे स्टूडेंट्स इंडेक्स में। देख लेते हैं, सर्च एपीआई है ना अपने पास, उसमें हम क्वेरी नोट देंगे एंड then match all चला देंगे तो दिख जाएंगे दोनों ही हमें कि हाँ भाई स्टूडेंट आ गए हैं दोनों हमारे, राम एंड श्याम। ठीक है, अच्छा एक बार मैपिंग भी देख लेते हैं ना, मैपिंग भी देख लेते हैं एक बार अंडरस्कोर मैपिंग एपीआई से। ठीक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर एज जो है वो लॉन्ग टाइप की है, कोई दिक्कत नहीं है, एंड नेम जो है वो टेक्स्ट है, साथ साथ कीवर्ड भी है। ठीक है, तो एज जो है वो डॉक वैल्यू में स्टोर हो रहा है और नेम जो है वो डॉक वैल्यू में भी एंड इन्वर्टेड इंडेक्स में भी स्टोर हो रहा है। ठीक है भाई, कल को क्या हुआ, बहुत सारे स्टूडेंट्स आए ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स आए। ठीक है, दस साल बाद, दस साल बाद हुआ क्या कि बहुत सारे स्टूडेंट्स आ गए, बहुत सारे। तो वो सोचने लगे कि यार मैपिंग जो है हमारी, ये दस साल बाद हो रहा है सारा काम, यार मैपिंग में हमने टाइप लॉन्ग लिखा था, लेकिन आवश्यकता थी क्या लॉन्ग की? है नहीं, इंटीजर भी तो रख सकते थे हम, समझ रहे हैं बात को। अच्छा, फिर उन्होंने देखा कि क्या नाम जो हमने रख दिया नादानी में, टेक्स्ट भी और कीवर्ड भी, सिर्फ टेक्स्ट ही रख सकते थे, थोड़ा स्पेस बच जाता। तो वो सोचने लगे कि भाई क्या किया जाए। अब उनको ये पता है कि अपडेट तो नहीं कर सकते हैं हम मैपिंग को, तो उन्होंने एक काम किया, एक इंडेक्स बनाया स्टूडेंट्स न्यू नाम का। ठीक है, ये ऑटो सजेशन दे रहा है, शायद पहले से कोई क्रिएट ना हो तो इसलिए डिलीट कर देते हैं। ठीक है, पुट स्टूडेंट्स न्यू, और अब मैंने खुद से मैपिंग दी उसकी प्रॉपर्टीज, नाम का टाइप है टेक्स्ट, एंड अब मैं स्पेस बचाना चाहता हूं तो यहां पर मैं एज को अब दूंगा इंटीजर। ठीक है, दस साल पहले उन्होंने नादानी में क्या कर दिया था, एज को लॉन्ग टाइप का बना दिया था एंड नेम को कीवर्ड भी बना दिया था। ठीक है, उन्होंने नहीं बनाया था, Elasticsearch ने बना दिया था डायनेमिकली, क्योंकि उन्हें पता नहीं था एक्सप्लिसिट मैपिंग भी कुछ होती है। ठीक है, अब उन्हें पता चल गया है और उन्हें यह पता है कि अपडेट तो नहीं कर सकते हैं, तो उन्होंने एक स्टूडेंट्स न्यू नाम का एक नया इंडेक्स क्रिएट कर दिया है। क्रिएट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार मैपिंग चेक कर लेते हैं इसकी, स्टूडेंट्स न्यू, ठीक है भाई, एज इंटीजर हो गया है, नाम हो गया है टेक्स्ट। अच्छा, अब वो सोचने लगे कि भाई अब क्या किया जाए, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, अब इन स्टूडेंट्स को उठाकर पटकना है। लेकिन मैंने आपको बताया था दस साल में दस करोड़, दस करोड़ स्टूडेंट्स आ गए थे, तो एक एक करके तो होगा नहीं कुछ, तो इसीलिए हम यूज करेंगे reindex api. ठीक है, तो देख लेते हैं reindex api का सिंटैक्स क्या है। पोस्ट है, फिर लिखते हैं रीइंडेक्स, पोस्ट है, देन लिखते हैं हम रीइंडेक्स, ठीक है, देन लिखते हैं सोर्स एंड डेस्टिनेशन, सोर्स लिखा, देन लिखा डेस्टिनेशन, और एक स्क्रिप्ट भी चला लेते हैं। ठीक है, सोर्स में लिखते हैं इंडेक्स लिखते हैं और इंडेक्स का नाम इंडेक्स लिखते हैं जो कि क्या है स्टूडेंट्स। ठीक है, डेस्टिनेशन में क्या लिखते हैं, इंडेक्स लिखते हैं, यानी कि destination index students new. Script में क्या लिखते हैं, आपको क्या कुछ कराना है क्या है? एक काम करते हैं, हम बस एक काम करना चाहते हैं, एक नई फील्ड आ जाए, है ना, एक नई फील्ड चाहते हैं बस हम, तो हम लिखेंगे सोर्स में हम क्या चाहते हैं, एक नई फील्ड चाहते हैं, C T X dot Source dot new field, source dot new field मान लीजिए आईडी है, और आईडी जो बनती है ना वो नाम और एज से बन जाती है, ऐसी कुछ भी मान रहे हैं, ठीक है ना। ठीक है, मैं चाहता हूँ वो नाम और एज से मिलकर उसकी आईडी बन जाए। ये छोटी सी स्क्रिप्ट है, कुछ भी करा सकते हैं, एज को भी ऐड कर सकते हैं, कुछ भी करा लीजिए, ठीक है। सीटीएक्स यानी कि करंट डॉक्यूमेंट, उसमें सोर्स के अंदर जाइए और आईडी को रख दीजिए किसके बराबर, नेम प्लस एज के, ठीक है। जो हम फील्ड एक्सेस करेंगे वो क्या है, current document context dot source के अंदर जाके उसके नाम को एक्सेस करिए, ठीक है, और जोड़ दीजिए एज को, ठीक है, नेम प्लस एज, ठीक है। चलाते हैं इसको, देखो चल गई है। यहाँ पे लिखा गया टोटल टू, ठीक है, वर्जन कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह सब आ गए, ठीक है। अच्छा, यानी कि अब क्या हुआ है, स्टूडेंट्स इंडेक्स में से डॉक्यूमेंट्स कॉपी होकर स्टूडेंट्स न्यू नाम के इंडेक्स में आ गए हैं और ये स्क्रिप्ट भी चल गई, ठीक है। गेट कर लेते हैं, get students new search API query match all, चलाया भाई, देखो दो आ गए, नेम और एज तो आए भी हैं, एक और फील्ड ऐड हो गई है राम फाइव करके, ठीक है। तो ये है reindex API की कहानी। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो की लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगी।